Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाना बताएंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत ही जल्दी काम शुरू कर देता है, जबकि जो सॉलिड फर्टिलाइज़र होता है वो थोड़ा धीरे वर्क करता है। इसीलिए जब भी आपको किसी फ्लावरिंग प्लांट पर फ्लावरिंग पानी हो या फिर फ्रूटिंग प्लांट पर फ्रूट्स पाने हो तो हमेशा लिक्विड फर्टिलाइज़र का ही यूज़ करें, जो कि आज हम आपको बताएंगे। ये गोबर की खाद है यानी काऊ डंग। इससे आज हम लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाना बताएंगे। आपके पास जो भी खाद हो, कंपोस्ट हो, उससे भी आप लिक्विड फर्टिलाइज़र बना सकते हैं आसानी से। तो जब भी आप गोबर की खाद लें, हमेशा पुरानी गोबर की खाद लें। नई गोबर की खाद से आपके प्लांट्स में फंगस अटैक हो सकता है, इसलिए कभी भी नया गोबर की खाद आप ना लें। तो इससे आज हम आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाना बताएंगे, जो कि आपके प्लांट्स के लिए बहुत अच्छा होगा। दूसरा, हम ये मस्टर्ड केक से लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाएंगे, जो कि फ्रूटिंग प्लांट्स में बहुत अच्छी फ्रूटिंग के लिए दिया जाता है, या फिर आप रोज़ में भी दे सकते हैं। तो ये आपको कहीं भी सीड की शॉप पे मिल जाएगा, या फिर नर्सरी पे, या फिर जहाँ पे पशुओं का चारा मिलता है वहाँ पर आपको ये आसानी से मिल जाएगा। तो ये बहुत अच्छा होता है और बहुत जल्दी आपके प्लांट्स में आपको असर देखना इसका शुरू हो जाएगा। तो इसके लिए हम बाल्टी ले सकते हैं, या फिर जो भी आपके पास खाली बर्तन हो आप ले सकते हैं, पुराना बेकार। तो ये इस तरह से हमने इसमें गोबर की खाद डाल दी है। और जितना फर्टिलाइज़र आपको बनाना हो, जितने प्लांट्स हों, उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हैं। हमारे पास ये पहले ही एक 20 लीटर की बाल्टी में बना हुआ रखा है, इसलिए हम थोड़ा सा ही आपको बनाकर दिखाएंगे। तो इस तरह से आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। तो थोड़ा सा हमने गोबर का खाद ले लिया है और इसी तरह से हम थोड़ा सा ही मस्टर्ड केक लेंगे, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले ही हमने अपने प्लांट्स में मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐड किया था। तो अभी हमें जल्दी ही ज़रूरत नहीं है। आप 20 से 25 दिन के अंतर पर अपने प्लांट्स में लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहें, या फिर कम से कम एक महीने पे ज़रूर दीजिए। तो हमें थोड़े से ही फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है, इसलिए हम आपको थोड़ा सा ही बनाकर दिखा रहे हैं। तो इस तरह से आप थोड़ा ले सकते हैं, ज़्यादा ले सकते हैं। और इसको अच्छे से हम पानी से भर देंगे और ये 3 से 4 दिन में तैयार हो जाता है। जो गोबर की खाद वाला लिक्विड फर्टिलाइज़र है 3 से 4 दिन में बहुत अच्छा तैयार हो जाएगा। और जो ये मस्टर्ड केक वाला है ये तो आपको तीसरे दिन ही बनकर मिल जाएगा। तो मस्टर्ड केक वाले लिक्विड फर्टिलाइज़र में आपको हल्की सी स्मेल आएगी अगर वो पुराना हो जाएगा, तो इस बात का आप ध्यान रखें। अगर वो ज़्यादा पुराना हो जाता है तो थोड़ी सी स्मेल आती है, लेकिन आप उसको पानी में मिलाकर प्लांट्स में दे दीजिए। तो इस तरह से जो ये गोबर की खाद वाला लिक्विड फर्टिलाइज़र है इसको हमने अच्छे से इसमें पानी भर दिया है और इसी तरह से हम इस मस्टर्ड केक में भी पानी भर देंगे। इसको आप इसका पाउडर बनाकर भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन हमने ऐसा का ऐसा ही डाल दिया क्योंकि ये बहुत जल्दी इसमें मिल जाता है। तो इस तरह से इसको भी भर देते हैं अच्छे से।
और मस्टर्ड केक वाले लिक्विड फर्टिलाइज़र को आप दूसरे दिन ही यूज़ कर सकते हैं और जो काउडंग वाला लिक्विड फर्टिलाइज़र है उसे कम से कम आप तीन से चार दिन के लिए ऐसे ही रखा रहने दें और समय-समय पे इसे मिक्स करते रहें। तो बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। जो हम घर पे किचन वेस्ट से तैयार करते हैं कंपोस्ट, उसको भी आप ऐसे ही तैयार कर सकते हैं। तो इसको किसी भी स्टिक से आप इस तरह से समय-समय पे इसको मिलाते रहें तो बहुत जल्दी ही ये तैयार हो जाता है। और लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत जल्दी असर करता है। जैसे आपको फ्रूट्स डॉक्टर कहते हैं कि फ्रूट्स इतनी जल्दी असर नहीं करते जित-, जितना जो जूस होते हैं वो ज़्यादा असर करता है। तो फ्रूट जूस जल्दी असर करता है और फ्रूट धीरे असर करते हैं। इसी तरह सॉलिड फर्टिलाइज़र धीरे असर करेगा और लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत जल्दी असर करेगा आपके प्लांट्स में। तो ये एक 20 लीटर की बाल्टी है जो कि हमने पहले से ही इसमें तैयार किया हुआ है लिक्विड फर्टिलाइज़र। तो कोई भी बकेट आप ले सकते हैं जो वेस्ट हो, बेकार हो, उसमें आप इस तरह से तैयार कर सकते हैं। ये बना हुआ रहता है और जब ये खाली हो जाता है तो हम इसको दोबारा से पानी से भर देते हैं। तो इसमें जो सॉलिड फॉर्म में नीचे जो रहता है कंपोस्ट वो नहीं लेना होता, केवल इसका पानी ही लेना होता है। तो इस तरह से मिक्स करते रहें और जब भी यूज़ करें, यूज़ करने से पहले भी आप इसको अच्छे से मिक्स कर दें। तो ज़्यादा मात्रा में भी आप इसको बना सकते हैं और कम मात्रा में भी बना सकते हैं, जिस तरह से आपके प्लांट्स हों। तो एक 20 लीटर की बाल्टी हमारे सारे प्लांट्स में जो टेरेस पर रखे हुए हैं उसमें काम आ जाती है। इसको अच्छे से मिक्स कर लें और आप इसको अगर 10 से 12 दिन में देना चाहते हैं तो आप इसको पानी में मिलाकर दे सकते हैं, लेकिन हम हर 15 से 20 दिन में फर्टिलाइज़र देते हैं अपने प्लांट्स में, तो हम इसमें पानी ऐड नहीं करते हैं। एक्स्ट्रा वाटर जो होता है वो हम ऐड नहीं करते। इसको ऐसा का ऐसा लेते हैं, जैसे कि ये एक छोटा सा ये मग है तो इसको हम ले लेते हैं। और जो हमने दो प्लांट आपको बताए थे लास्ट वीडियोस में, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया जाएगा, जो कि हमने बिना फर्टिलाइज़र के ग्रो किए थे। तो आप देख ही सकते हैं उसमें कितनी अच्छी ग्रोथ है, जो कि बिना फर्टिलाइज़र के हमने ग्रो किए थे। और आपको बताया था कि अगर आपके पास फर्टिलाइज़र ना हो तो आप किस तरह से प्लांट ग्रो कर सकते हैं। तो उसका वीडियो जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आप देखिएगा ज़रूर। तो दोनों ही प्लांट काफ़ी हेल्दी हैं हमारे। तो अब हम इसमें फर्टिलाइज़र ऐड कर रहे हैं। तो इसको हमने जब लगाया था उसके बाद हम इसमें एक बार फर्टिलाइज़र ऐड कर चुके हैं। इस तरह से सूखे हुए फूलों को भी आप तोड़ दें इस पे से, नहीं तो वो एक्स्ट्रा एनर्जी लेते रहते हैं। और खाद डालने से पहले यानी फर्टिलाइज़र देने से पहले आप अच्छे से गुड़ाई ज़रूर करें गमले में, क्योंकि फर्टिलाइज़र इससे अंदर तक जाता है, रूट्स तक पहुंच जाता है आसानी से। और लिक्विड फर्टिलाइज़र बेस्ट होता है, बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेगा। आप विंटर फ्लावरिंग देखेंगे हमारे गार्डन की तो आप समझ जाएंगे कि लिक्विड फर्टिलाइज़र कितनी जल्दी असर करता है और कितने अच्छे हमारे प्लांट्स सभी रहते हैं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। लिक्विड फर्टिलाइज़र बहुत जल्दी असर करता है। तो सॉलिड फर्टिलाइज़र भी दीजिए, ऐसा नहीं है, लेकिन लिक्विड फर्टिलाइज़र बेस्ट है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत आसान होता है देना।
तो इस तरह से पहले गुड़ाई कीजिए, रूट डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। जो रूट बॉल है उससे एक इंच की दूरी पे आप गुड़ाई कीजिए। और देखिए मिट्टी काफ़ी सॉफ्ट है क्योंकि हम इसमें हल्का सा सैंड मिलाते हैं। सैंड से जो सॉइल मिक्सचर होता है वो काफ़ी सॉफ्ट रहता है, ड्रेनेज सिस्टम अच्छा रहता है। तो देख ही सकते हैं आप प्लांट कितने हेल्दी हैं हमारे। और जल्दी ही हम आपको लगभग अक्टूबर में रोज़ की प्रूनिंग भी बताएंगे, जब हम इसको प्रून करेंगे, क्योंकि उससे ही अच्छी फ्लावरिंग होती है रोज़ में। तो आप चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन जो है साइड में उसे भी प्रेस कीजिए, उसी से आपको नेक्स्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलेगा। और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए ये जो एक मग है इसमें से हम आधा मग तो इस वाले पॉट में दे देते हैं फर्स्ट पॉट में, और आधा मग हम सेकंड पॉट में दे देते हैं। तो इस तरह से हर पंद्रह से बीस दिन पे हम देते रहते हैं अपने प्लांट्स में फर्टिलाइज़र। और अगर आपको पंद्रह बीस दिन ज़्यादा जल्दी लगते हैं तो आप हर एक महीने के अंतर पे आप फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। इस तरह से सभी प्लांट आपके हेल्दी रहेंगे। लिक्विड फर्टिलाइज़र ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। तो ये दोनों वही प्लांट हैं, दोनों काफ़ी हेल्दी हैं, ग्रोथ अच्छी है। क्योंकि अभी थोड़ी दोपहर है इसलिए वीडियो बनानी थी तो हमने अभी फर्टिलाइज़र दे दिया। लेकिन फर्टिलाइज़र आप हमेशा शाम को ही दें, क्योंकि नहीं तो सूरज की रोशनी से वो फर्टिलाइज़र उड़ जाता है और प्लांट में असर नहीं कर पाता। इसलिए हमेशा आप शाम को फर्टिलाइज़र दें। कोई भी दवाई आप प्लांट में यूज़ कर रहे हैं हमेशा शाम को ही कीजिए। तो इस तरह से ये हमारे प्लांट काफ़ी हेल्दी हैं, जिससे कि आप देख ही सकते हैं इसमें न्यू ग्रोथ भी हो रही है। और कुछ लोगों के जो रोज़ प्लांट हैं उसकी जो लीव्स हैं वो झड़ रही होंगी आजकल, तो उसमें बिल्कुल भी परेशान ना हो। अभी ये पत्तियां गिराता ही है रोज़, ये थोड़ा इसका न्यू ग्रोथ का टाइम होता है इसलिए ये ग्रोथ करता है, तो उसके लिए ये पुरानी पत्तियां गिरा देता है और इसमें से न्यू ग्रोथ स्टार्ट होती है। इसलिए अगर आपके प्लांट पर से पत्तियां गिर रही हैं तो बिल्कुल भी परेशान ना हो, जल्दी ही आपका प्लांट भी फ्लावरिंग करेगा और पुराने फूलों को तोड़ते रहें। Thank you.